नमस्ते श्रोताओं, प्रस्तुत है मालती जोशी जी की लोकप्रिय कहानी शापित शैशव। दरवाजे की घंटी इतनी जोर से बजी कि क्षण भर को हम सभी सहम गए। मैं समझ गई कि पारुल आई है और खूब भरी हुई है। दरवाज़ा खुलते ही वह घर में दाखिल हुई, पर रोज की तरह दनदनाती हुई अपने कमरे में गुम नहीं हुई। रसोई के दरवाजे पर खड़े होकर उसने तीखी आवाज में पूछा, आपने नीलम के यहाँ फोन किया था? हाँ किया था। और सोनल के यहाँ भी? मैंने स्वीकारोक्ति में सिर हिला दिया। क्यों? अब इस क्यों का कोई क्या जवाब दे? इस तरह शहर भर में मुनादी करवाने की क्या जरूरत थी? अब इस सिर फ्री लड़की को कोई कैसे समझाए कि लड़की रात के दस ग्यारह बजे तक घर नहीं लौटती तो घबराहट होती ही है। फिर उसकी मेज पर यहाँ वहाँ लिखे नंबरों को घुमाना भी पड़ता है। दरअसल तुम्हारे पापा यहाँ, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसने कड़कती आवाज में कहा। पापा घर पर रहें या ना रहें, मेरे लिए शहर भर के फोन खड़खड़ाने की कोई जरूरत नहीं है। You have no right and I hate it. आइंदा ख्याल रखें, उसने निर्णायक स्वर में कहा और पैर पटकती हुई अपने कमरे में गुम हो गई। गुस्से से, अपमान से मेरा पूरा शरीर कांप रहा था, पर मैंने बड़ी मुश्किल से अपने को जब्त किया। मुझे मालूम था कि लक्ष्मी, रामधन बड़ी उत्सुकता से यह सारा प्रसंग देख रहे हैं। उत्तेजना से उनकी आंखें जैसी फटी जा रही हैं। वे शायद रात से ही घात लगाए बैठे थे कि अब कुछ अभूतपूर्व होकर ही रहेगा। एक तो सौतेली माँ का ठप्पा और दूसरे बिटिया का ऐसा घनघोर अपराध। पर मैंने उन्हें निराश ही किया। मैं तो अपनी कोई भी प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करना चाहती थी, पर एकदम चुप्पी लगा जाना भी शायद मेरे हक में अच्छा ना होता। वे लोग इसे कमजोरी ही समझते। इसीलिए बेजारी की मुद्रा बनाकर मैंने कहा, घर में कोई बड़ा बूढ़ा ना रहे तो ऐसा ही होता है। बच्चों को ना बोलने की तमीज आती है और ना रहने का ढंग। अरे बड़ी बूढ़ी थी तो उनकी कोई सुनवाई होती। रामधन बोला, अम्मा जी बेचारी खुद डरी डरी सी रहती। आया ने मार लड़िया कर मूड पे बिठा लिया था। कुछ कसर थी तो वो बोर्डिंग में पूरी हो गई। चलो तुम सब्जी छौंको और कुछ नाश्ता पानी चाहिए हो तो पूछ लो। इन बातों का तो कोई अंत ही नहीं है। मैंने सभा का समापन करते हुए कहा और अपने कमरे में चली आई। सारा दिन मेरी आंखों के सामने उसका वह तमतमाया चेहरा घूमता रहा। कैसा तो सुंदर रूप पाया है, पर गुस्से में कितना विकृत हो जाता है। इस लड़की से कैसे पार पाया जाएगा?
एक सुव्यवस्थित भविष्य के लालच में मैंने ये कैसा अनचाहा बोझ उठा लिया। नहीं, अनचाहा कहना तो गलत होगा। उस समय तो कितनी ललक थी, कितना उत्साह था, पर अब डॉक्टर कुमार ने कोई बात नहीं छुपाई थी, पहले से ही आगाह कर दिया था। रजनी जी, मेरे घर में आपको कोई कष्ट नहीं होगा, कोई असुविधा नहीं होगी, इसका मुझे विश्वास है। ईश्वर की कृपा से सुख सुविधा का सारा सामान घर में मौजूद है। पर हाँ, घर में मेरी एक बिटिया भी है जो अपने में एक समस्या है। बोलती है तो पत्थर सा मारती है। अब तक तो हॉस्टल में थी, इसलिए आचार व्यवहार का कोई ढंग मैं उसे सिखा नहीं पाया हूँ। हाई स्कूल करने के बाद अब मैं उसे घर पर ले आया हूँ। सोचा था कल को उसे शादी करके फिर दूर जाना ही है, कुछ दिन तो बाप के पास रहे, कुछ दिन तो मन के तार जुड़े। पर बड़ा मुश्किल लग रहा है। बल्कि अब तो मैं इस चिंता में घुल रहा हूँ कि इस उजड्ड को ब्याहेगा कौन। अगर कोई माई का लाल दहेज के लालच में ले भी गया तो चार दिन बाद ही मेरे दरवाजे पर छोड़ जाएगा। इसीलिए पत्नी की मृत्यु के इतने वर्षों बाद मैंने फिर से शादी करने का फैसला कर लिया है। सोचता हूँ घर में सौतेले ही सही, माँ आएगी तो एक वातावरण बनेगा, कुछ संस्कार जगेंगे। ईमानदारी की बात तो यह है कि यह शादी मैं अपने लिए नहीं, अपनी बेटी के लिए कर रहा हूँ। सच है, डॉक्टर कुमार ने कोई बात छिपाई नहीं थी, लेकिन फिर भी मैं स्थिति की भयावहता की कल्पना ही नहीं कर पाई थी। बल्कि मैंने तो यह रिश्ता एक चैलेंज के रूप में, एक चुनौती के रूप में स्वीकार किया था। पैंतीस वर्ष की आयु में मुझे सत्रह साल की लड़की की माँ बनने में कोई आपत्ति नहीं थी। अब लगता है उस सत्रह वर्षीय आफत को देखे बिना ही यह चुनौती स्वीकार करना मूर्खता थी, पागलपन था। मेरी और पारुल की पहली मुलाकात ही बड़ी लोमहर्षक थी। बिटिया को उसकी सहेली के यहाँ छोड़कर डॉक्टर केवल एक दिन के लिए इंदौर आए थे। हमारी शादी बहुत ही सादे समारोह में संपन्न हुई। भोज का आयोजन भी लंबा चौड़ा नहीं था। भैया ने केवल कुछ चुनिंदा दोस्तों और परिजनों को ही बुलाया था। फिर भी रात के ग्यारह बज ही गए। भाभी उतनी रात को विदा करने के लिए तैयार नहीं थी, पर इनकी जिद के आगे उन्हें हार माननी पड़ी। कोई बारात की विदाई तो थी ही नहीं। हम दोनों ही कार में बैठकर चले तो चार बजते बजते घर पहुँच गए। मैंने यह कभी नहीं सोचा था कि मेरे लिए बंधनवार सजे होंगे या किसी ने अल्पना डाली होगी। मैंने यह भी नहीं सोचा था कि शहनाई की मंगल ध्वनि मेरा स्वागत करेगी या कि ढोलक की थाप से पूरा मोहल्ला गुंजायमान होगा। हम लोगों की शादी तो एक अनुबंध मात्र थी। भैया भाभी ने उसे एक उत्सव का रूप दे दिया था, बस।
इस और वह उत्साह नहीं होगा यह मुझे मालूम था। फिर भी मुँह अंधेरे अपने ही हाथों से ताला खोलकर घर में दाखिल होते मन बुझ सा गया। Welcome home, उन्होंने औपचारिकता बरती। Thank you, मैंने शिष्टाचार निभाया, थोड़ा सा मुस्कुरा दी ताकि मेरी हताशा ज़ाहिर ना हो। थक गई हो ना, अभी आराम कर लो, इतनी रात में घर क्या देखोगी? जी हाँ, अभी तो अपना कमरा ही दिखा दीजिए। कमरे में जाते ही मन प्रसन्न हो गया। लगा कि आने वाले के सम्मान में इसे नए सिरे से सजाया गया है। डोर मैट से लेकर बाथरूम में रखे टॉवल तक सब कुछ नए नए से थे, नया भी और ताज़ा भी। मन के किसी कोने में जो एक कांटा सा था कि मैं किसी की बासी गृहस्थी सजाने जा रही हूँ, वह कसक एकदम दूर हो गई। वॉश लेकर बाहर आई तो देखा ये कॉफ़ी लिए मेरी प्रतीक्षा कर रहे हैं। Thank you, मैंने मग उठाते हुए कहा, पर यह धन्यवाद निरी औपचारिकता नहीं थी। मैंने हृदय से उनका आभार माना था। इस समय सचमुच कुछ पीने का मन हो रहा था, पर घर में कोई था ही नहीं जो अनुरोध करता। अपने आप बनाना कुछ अच्छा सा नहीं लग रहा था। मैं सचमुच कृतज्ञ थी कि मुझे आते ही रसोई में पैर नहीं देना पड़ा। मैं तो सोच ही रही थी कि अब तो सुबह होने को है, सोकर क्या होगा, पर कब आंख लग गई पता ही नहीं चला। सुबह उठी तो दिन काफी चढ़ चुका था और ये तैयार हो चुके थे। आज छुट्टी नहीं लेंगे? मैंने कातर स्वर में पूछा। जल्दी लौट आऊंगा, इन्होंने मुझे आश्वस्त किया। आओ नाश्ता कर लेते हैं, मैं रुका हुआ हूँ। नाश्ते की मेज पर ही रामधन से मुलाकात हुई। उसी ने फिर लक्ष्मी से मेरा परिचय करवाया। ये मेरी गृहस्थी के दो आधार स्तंभ हैं, इन्होंने परिहास में कहा, पर मुझे तो तीसरे की तलाश थी। आखिर मुझसे रहा नहीं गया, पूछ लिया, बिटिया से नहीं मिलवाएंगे? क्षण भर को उनके चेहरे पर असमंजस के भाव उभरे। वह शायद बेबी तो सवेरे ही लौट आई हैं, रामधन ने सूचना दी। बुलावे का? नहीं नहीं, रहने दो, हम ही चले जाएंगे, इन्होंने तुरंत कहा और इतनी फुर्ती से खड़े हो गए मानो पल भर की भी देर की तो रामधन बिटिया को बुला लाएगा। आओ, इन्होंने कहा और मैं घिसटती सी उनके पीछे चल दी। मुझे आश्चर्य भी हो रहा था और बुरा भी लग रहा था। क्या मैं इस योग्य भी नहीं थी कि कोई उत्सुकता से झांक ही ले? मिलने के लिए ठेठ कमरे में ही जाना पड़ेगा। पिछले बरामदे से सटा हुआ सबसे आखिरी कमरा उसका था। दरवाजा बंद था और भीतर माइकल जैक्सन चीख रहा था।
इन्होंने नॉक किया। खुला है, अंदर से कर्कश आवाज़ आई। दरवाज़ा ठेल कर हम दोनों भीतर गए। बिस्तर पर औंधी लेटी वह कोई पुस्तक पढ़ रही थी। हमें देखते ही जीन्स में कसी उसकी टांगों का हवाई नृत्य थम गया। ओ पापा, आप हैं? मैं समझी रामधन होगा। इन्होंने आगे बढ़कर पहले कैसेट बंद किया, फिर गंभीर स्वर में बोले, निक्की, मेरा मतलब है इनसे मिलो, ये तुम्हारी मम्मी है। ओह, आई सी। बस इससे ज़्यादा कोई प्रतिक्रिया नहीं। उसने अपनी पोज तक नहीं बदली। इन्हें भी बुरा लगा। एकदम चीखे, निक्की, ये क्या है? Care are your manners? Do you have any? Tag से उठकर बात नहीं कर सकती तुम? वह एकदम उछल खड़ी हुई। अपने छोटे छोटे बालों को गर्दन के पीछे एक झटके के साथ फेंकती हुई बोली, आपकी आज्ञा शिरोधार्य है पिताश्री, लीजिए, मैं खड़ी हो गई। अब अगर आप चाहेंगे तो मैं माताश्री की चरण वंदना भी कर सकती हूँ। गुस्से से इनका चेहरा तमतमा उठा। मुझे डर हुआ कि कहीं ये बेटी को एक छापड़ ही रसीद ना कर दें। मैंने अपनी दोनों हथेलियों में इनका दाहिना हाथ थाम लिया। सोचा, मेरे स्नेह के उत्ताप से उनकी उत्तेजना कुछ तो कम होगी। चलिए, मैंने मनुहार की और इन्हें उसी तरह थाम कर बाहर ले आई। बाहर आकर देखा, लक्ष्मी और रामधन दोनों कमरे की ओर कान लगाकर बैठे हैं। उन्हें ज़रूर ही निराशा हुई होगी। एक बात का यकीन ज़रूर आ गया कि इस घर में अगर कभी कोई नाटक हुआ तो दर्शकों का अभाव नहीं रहेगा। अपने कमरे की सुरक्षित चार दीवारी में आकर मैंने खुलकर सांस ली। इतनी देर से दम जैसे घुटा जा रहा था, लेकिन ये अब भी गुस्से से थर थर कांप रहे थे। प्लीज़ रिलैक्स, मैंने इनके बालों में उंगलियाँ फिराते हुए कहा। अपरिचय की सारी दीवारें संवेदना के उस प्रवाह में बह गए। कुछ क्षण बाद ये भी नॉर्मल होने लगे। सॉरी रजनी, इन्होंने भर्राई आवाज़ में कहा। फॉरगेट it, मैंने इन्हें आश्वस्त करते हुए कहा। विश्वास कीजिए, मैंने किसी भी बात का जरा भी बुरा नहीं माना है। आप जरा उस लड़की की ओर से तो सोच कर देखिए। आप एक अनजान औरत को एकदम उसके सामने ले जाकर खड़ा कर देते हैं और कहते हैं, यह तुम्हारी माँ है, बताइए, और आप उससे अपेक्षा करते हैं कि वह तमीज से पेश आए। उसकी प्रतिक्रिया एकदम नॉर्मल है। How can it be possible? देखिए, बच्चे के मन में माँ की एक तस्वीर होती है। वह हर किसी को माँ के रूप में स्वीकार नहीं कर सकता। लेकिन निक्की को तो अपनी माँ याद भी नहीं है, कुल जमा दो साल की तो थी वह। उससे क्या फ़र्क पड़ता है?
उसने माँ के चित्र तो देखे होंगे, उसी के सहारे उसकी कल्पना ने एक तस्वीर बनाई होगी। क्या पता वह मन ही मन उस तस्वीर को पूछती होगी। आप उससे यह आशा तो नहीं कर सकते कि वह मुझे देखते ही अपनी सारी श्रद्धा, सारा आदर मुझे दे दे। इसमें समय लगता है, बल्कि मेरा तो यह आग्रह भी नहीं है कि वह मुझे मम्मी ही कहे। उसके अंतर्मन से जो संबोधन निकलेगा मेरे लिए वही स्वीकार्य होगा। ये चुप ही बने रहे। सुनिए, मैंने अनुनय भरे स्वर में कहा, आज हमारी शादी का पहला दिन है, क्या मैं आपसे कुछ मांग सकती हूँ? इन्होंने प्रश्नार्थक नज़रों से मुझे देखा। आप निक्की को मेरे सामने या मेरे लिए डांटेंगे नहीं? वे मेरे साथ कैसे भी पेश आए, आप कुछ नहीं कहेंगे। यह मेरी लड़ाई है, इसे मैं अकेले ही लड़ना चाहती हूँ। आप बीच में पड़ेंगे तो मैं यह बाजी निश्चित ही हार जाऊंगी, इसलिए प्लीज़। एज you please, बड़ी देर बाद इन्होंने कहा और उठकर ड्यूटी पर चले गए। कितनी दिलेरी से मैंने ये चुनौती स्वीकार की थी, किस बहादुरी से ऐलान किया था कि यह मेरी लड़ाई है, इसे मैं अकेले ही लड़ूंगी। पर अब लग रहा है कि यह बड़ भोलापन मुझे महंगा पड़ रहा है। यह जंग जीतना उतना आसान नहीं है। यह लड़की तो मुझे परछाई भी नहीं छूने देती। इस उठा पटक में उसके पिता भी दूर छिटकने लगे हैं। मैंने एक संकल्प लिया था, घर का वातावरण जब तक सहज और सामान्य नहीं हो जाता तब तक हम ना तो किसी रिश्तेदार को आमंत्रित करेंगे, ना स्वयं कहीं जाएंगे। जब भी जाना होगा तीनों साथ जाएंगे। रिश्तेदारों का तो वैसे भी कोई खतरा नहीं था। माँ जी की मृत्यु के बाद मेहमानों का सिलसिला वैसे भी थम गया था। खाली घर में दीवारों से सिर फोड़ने कौन आता। इन्हें भी किसी के यहाँ जाने या बुलाने का चाव नहीं रह गया था, पर कहीं बाहर जाने के लिए वे अकुला उठे थे। घर में हमेशा एक अव्यक्त तनाव बना रहता, जिससे इनका मन घर से भागने को होता था। ये तो बिटिया रानी हमारी किसी बात में दखल नहीं देती थी, पर उसकी यह उपेक्षा ही मन पर बोझ बन जाती थी। पर कहीं जाना भी तो आसान नहीं था। हम लोग कहीं पिक्चर या पार्टी में भी जाते तो मेरा मन अपराध बोध से ग्रस्त हो जाता। शहर से दूर जाने का तो सवाल ही नहीं उठता था। निक्की को क्या हर बार सहेली के यहाँ भेजा जा सकता था? उसे ही यह क्या अच्छा लगता? घर पर उसे नौकरों के भरोसे छोड़ना भी तो संभव नहीं था। लोग बाग मखौल नहीं उड़ाएंगे। तुम हर बार उसकी बात बीच में क्यों ले आती हो, ये झल्लाते। लेकिन उसे एकदम नज़रअंदाज भी तो नहीं किया जा सकता, मैं समझाती। आखिर एक दिन मैंने कह ही डाला, आप ही ने तो कहा था कि ये शादी आप सिर्फ़ बिटिया के लिए कर रहे हैं। हाँ कहा था ये चीखे। तो क्या इसकी सजा तुम मुझे दे रही हो? और फिर दो दिन तक बच्चों की तरह मुँह फुलाए घूमते रहे। इन्हें इस तरह नाराज़ करके जिसे मनाने का मैं प्रयत्न कर रही थी, वह मुझे जरा भी लिफ्ट नहीं दे रही थी। मेरा हर प्रयास वह विफल कर रही थी। गृह प्रवेश के दूसरे दिन तड़के मेरी आँख खुल गई। श्रीमान जी गहरी नींद में सो रहे थे। सोचा, अपने लिए फ़र्स्ट क्लास चाय बना ली जाए। कल का पूरा दिन मानसिक ऊहापोहों में और औपचारिकताओं में बीत गया। एक बार भी चाय का मज़ा नहीं आया। रसोई में जाते हुए देखा, निक्की के कमरे की लाइट जल रही है। सोचा, दोस्ती के लिए अच्छा मौका है। उसके पिताजी भी साथ में नहीं है। मैंने फटाफट दो कप चाय बनाई और दरवाजे पर हल्के से नॉक किया। निक्की, दरवाज़ा इस तेज़ी के साथ खुला कि मैं सहम कर दो कदम पीछे ही हट गई। फिर संभलते हुए मैंने कहा, मैंने तुम्हें डिस्टर्ब तो नहीं किया ना? तुम्हारे कमरे में रोशनी देखी तो सोचा कि सुबह की चाय निक्की के साथ ही पी ली जाए। मेरा नाम पारुल है। पापा श्री ने शायद आपको बताया नहीं। ओह, सॉरी। अपमान के उस घूंट को किसी तरह पीते हुए मैंने कहा अच्छा बताओ, नाश्ते में क्या लोगी? आज तुम्हारी पसंद का ही नाश्ता बनाते हैं। मेरी चिंता रहने दे, उसने कप हाथ में लेते हुए कहा, मेरा नाश्ता रामधन बना देगा। आप तो जिनकी सेवा के लिए आई हैं, उन्हीं का ख्याल रखें, मेहरबानी होगी। मन हुआ कह दूँ, पगली, मैं तो तेरे लिए ही इस घर में आई हूँ। तेरे पापा मुझे तेरे लिए ही ब्याह कर लाए हैं। पर वह जिस तरह काट खाने को दौड़ रही थी, वहाँ ऐसी कोमल अनुभूतियों के लिए गुंजाइश ही कहाँ थी। इसके बाद मैंने उसे जब भी पुकारा या जब भी उसका उल्लेख किया, पारुल कहकर ही किया। इन्होंने एक दो बार कहा भी, अरे, मैं तो भूल ही चला था कि उसका नाम पारुल है। इसीलिए तो मैं कहती, इसलिए तो मैंने ठान लिया कि उसका असली नाम ही चलाऊँगी। इतना प्यारा नाम है और आपकी देखा देखी सब उसे निक्की कहे चले जाते हैं। कोई बच्ची है अब वो? चाय वाले प्रसंग की कड़वाहट भूलने में मुझे दो चार दिन लगे। उसके बाद मैंने फिर कमर कस ली। उसकी अनुपस्थिति में एक दिन मैंने उसके कमरे का मुआयना किया। वह ठीक वैसा ही था जैसे मैंने सोचा था। उसे तरतीब देने की कोशिश में मेरे पूरे तीन घंटे खर्च हुए। मैंने पहले तो उसका बिस्तर ठीक किया, पलंग की चादर बदली, फिर खिड़कियों के पर्दे बदले। यहाँ वहाँ बिखरे कपड़े को समेटा, धुले अनधुले कपड़ों को अलग किया। मेज पर फैली किताबों कॉपियों को करीने से जमाया। ड्रेसिंग टेबल का शीशा साफ़ किया। शीशियों के ढक्कन यथास्थान रखे, स्टूल पर कैसेट्स के ढेर को स्टैंड में फिट किया। बाथरूम में नई साबुनदानियाँ रखी, गीले तौलिए सूखने के लिए फैलाए।
इतना सब करने के बाद लक्ष्मी को झाड़ू लगाने की आज्ञा देकर मैं अपने कमरे में आकर लेट गई। थक तो गई थी, पर मन प्रसन्न था। सोचा पारुल भी देखेगी तो उसका जी खुश हो जाएगा। मुंह से चाहे कुछ ना कहे, मन ही मन एहसास तो होता होगा कि माँ भी कोई चीज होती है। ठीक चार बजे उसकी लूना गेट के अंदर दाखिल हुई और मैं उठकर बैठ गई। पता नहीं किसी अव्यक्त अनुभूति से मेरा हृदय धड़कने लगा। रोज की तरह वह सीधे अपने कमरे में गई और दूसरे ही क्षण में मेरे सामने थी। धन्यवाद, उसने कहा, पर उसकी आंखें और उसका स्वर उस धन्यवाद का समर्थन नहीं कर रहे थे। आपने मेरे कबाड़ खाने को कमरे की शक्ल देने की कोशिश की, इसके लिए आभारी हूँ, पर भविष्य में यह कृपा दृष्टि ना कीजिएगा, मुझे अच्छा नहीं लगता। और वह उल्टे पांव कमरे में लौट गई। क्षोभ और अपमान से सुलगती हुई मैं पता नहीं कब तक वहीं बैठी रही। अपमान की यह आवृत्ति तो पता नहीं कितनी बार हो चुकी है।